2021 में हम लोगों ने देखा था कि गवर्नमेंट की साइड से नई गाइडलाइंस आ चुकी थी कि bsc nursing में भी एडमिशन हम लोग ले सकते हैं नीट के मार्क्स के बेसिस पर। तो नीट के मार्क्स के बेसिस पर काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ ने ट्राई किया। एज सच मैंने आप लोगों को बताया था, फर्स्ट ईयर था, ये पहला ही साल था जब ये चेंज किया गया। तो काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ इस चीज़ को लेकर लाइक ये टेंशन में थी, पैनिक में थी कि क्या अच्छे से एडमिशन हो पाएगा, नहीं हो पाएगा। तो मोस्ट ऑफ द यूनिवर्सिटीज़ ने इस चीज़ को नहीं चुना। बट यहाँ पर काफ़ी कॉलेजेस ऐसे थे जिनमें फिर भी जो है नीट के बेसिस पर bsc nursing में एडमिशन को चुना गया। बट 2022 में बहुत ही ज़्यादा प्रेफरेंस में रहने वाला है नीट के बेसिस पर एडमिशन। फिर भी कुछ यूनिवर्सिटीज़ ऐसी भी होंगी जी जो अपने बेसिस पर एंट्रेंस एग्जामिनेशन जो है कंडक्ट कराने वाली है एंड एंट्रेंस से एडमिशन लेने वाली। बात करें क्या 2022 में ट्वेल्थ के बेसिस पर एडमिशन होगा, तो ट्वेल्थ के बेसिस पर एडमिशन बहुत ज़्यादा मुश्किल है। अगर हो सकता है उन्हीं केसेस में अगर कंडीशंस जो हैं ज़्यादा सीवियर रहती हैं तो कोविड वगैरह से रिलेटेड ज़्यादा अगर स्प्रेड फ्यूचर में हमें देखने के लिए मिलता है तो उस पर्टिकुलर ड्यूरेशन पॉइंट पे मे भी हो सकता है। एलिजिबिलिटी के बारे में बात करेंगे, क्या रिवाइज्ड एलिजिबिलिटी है, तो इस बार जो एलिजिबिलिटी है वो bsc nursing की सिर्फ नहीं, आप लोगों को नीट की एलिजिबिलिटी भी फॉलो करनी पड़ेगी, बिकॉज नीट से रिलेटेड गाइडलाइन जो है जुड़ चुकी हैं bsc nursing के साथ। तो इसके लिए आप लोग 17 इयर्स के होने चाहिए। सबसे पहले ये ज़रूरी है आप लोग 17 साल के हों। उसके साथ साथ ये ज़रूरी है आप लोगों ने ट्वेल्थ पास कर रखी हो और वो भी आप लोगों ने मेडिकल स्ट्रीम से पास कर रखी हो, तभी आप लोग bsc nursing में एडमिशन ले पाएंगे। उसके साथ साथ ट्वेल्थ में जनरल कैटेगरी से 50 परसेंटेज तक आप लोगों के मार्क्स होने चाहिए और अदर कैटेगरी जैसे कि S C, S T, O B C उन सभी से आप लोगों के 45 परसेंटाइल या फिर बोलूँ परसेंटेज आप लोगों के मार्क्स होने चाहिए। तो अगर इतने परसेंटेज आप लोगों के ट्वेल्थ में हैं देन यू आर एलिजिबल। उसके साथ साथ काफ़ी ऐसी स्टेट यूनिवर्सिटीज़ रहती हैं जो सिर्फ अपने ही स्टेट के कैंडिडेट्स को अलाउ करती हैं, तो ये जो एलिजिबिलिटी है वो university to university, state to state vary कर सकती है। बात करते हैं क्या syllabus है, तो मोस्ट ऑफ द यूनिवर्सिटीज़ में syllabus जो है हमें देखने के लिए मिलता है दैट इज़ इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ की फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी। काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं जिसमें सिर्फ हमें ट्वेल्थ syllabus देखने के लिए मिलता है, जैसे कि ट्वेल्थ में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी। काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ ऐसी भी हैं जिसमें हमें इलेवेंथ ट्वेल्थ पूरा देखने के लिए मिलता है, मतलब फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, उसके साथ साथ रीजनिंग वगैरह भी वो लोग पूछ लेते हैं, इंग्लिश वगैरह भी वो लोग पूछ लेते हैं, जीके वगैरह भी वो लोग पूछ लेते हैं। तो अगर आप लोगों को 2022 के एंट्रेंस को फाइट करना है तो आप लोगों को सभी चीज़ें जो है कवर अप करनी होंगी। सभी चीज़ों के साथ आप लोगों को फाइट करना होगा। बाकी जिस भी पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी से रिलेटेड आप लोग इन्फॉर्मेशन चाहते हैं उसके लिए आप लोग कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हैं। कितनी सीट्स प्रेजेंट हैं टोटल हम लोग बात करने वाले हैं। तो सीट जो रहेंगी वेरी करेंगी, एक मेडिकल कॉलेज से दूसरे मेडिकल कॉलेज में वेरी कर सकती हैं। ऑलमोस्ट जो सीट रहती है हमें थर्टी से लेके सेवेंटी के अराउंड देखने के लिए मिलती है। ये ऑलमोस्ट एवरेज है, तीस से लेके सत्तर के अराउंड हमें most of the medical colleges में bsc nursing की सीट्स देखने के लिए मिल जाती हैं। तो यहाँ पर अब मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी, ज़्यादा से ज़्यादा सौ सीट्स हो सकते, इससे ज़्यादा सीट्स नहीं होती हैं। तीस से कम भी सीट्स कहीं पे भी bsc nursing की नहीं होती हैं, तो ये आप लोग मान के चल सकते हैं। तो मतलब स्कोप तो है यहाँ पर, नंबर ऑफ सीट तो प्रेजेंट है, एक यूनिवर्सिटी में इतनी प्रेजेंट है, तो ऑलमोस्ट हर किसी यूनिवर्सिटी के लिए अगर हम लोग लगा के चले, स्टेट यूनिवर्सिटीज़ हो गया, उसके साथ साथ सेंट्रल हो गया, तो कितनी ज़्यादा स्कोप हो जाएंगे। तो स्कोप बहुत ज़्यादा है एंड सीट्स यहाँ पर बहुत ज़्यादा, कितने कॉलेजेस हैं तो मैं आप लोगों को बता दूं, हर किसी स्टेट में ऑलमोस्ट दो से तीन मेडिकल कॉलेजेस अवेलेबल होते हैं, उनमें ऑलमोस्ट bsc nursing की सीट्स हमें देखने के लिए मिल जाती है। तो आप लोग ये मान के चल सकते हैं कि दो से तीन कॉलेजेस हैं पर स्टेट यहाँ पर bsc nursing के, इतने कॉलेजेस तो हैं, चाहे उनका एडमिशन प्रोसेस एक कॉलेज से होता हो या अलग-अलग होता हो, बट इतने कॉलेजेस अवेलेबल हैं, तो आप लोग स्टेट के अकॉर्डिंग कैलकुलेट कर सकते हैं। उसके साथ साथ सेंटर में भी काफ़ी बहुत ज़्यादा अच्छे अच्छे कॉलेजेस अवेलेबल हैं, ठीक है, वो, वो भी आप लोग लगा सकते हैं, जैसे कि हो गया जो कि आईपीयू के अंडर आते हैं, उसके साथ साथ एलएचएमसी हो गया, lady Hardinge medical college, AIIMS वगैरह से रिलेटेड हो गया, ठीक है। एंड यहाँ पर जो आईपीयू के अराउंड आते हैं जैसे कि सफदरजंग हो गया, ठीक है। तो काफ़ी हॉस्पिटल से टेन के अराउंड, इससे भी ज़्यादा ऑलमोस्ट आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगे। तो इतने कॉलेजेस अवेलेबल हैं, तो आप लोग टोटल ऑलमोस्ट कैलकुलेट कर सकते हैं। ये कैलकुलेशन पर्पज़ के लिए नहीं, मैं आप लोगों को जस्ट ये बताना चाह रही हूँ कि कितने यहाँ पर स्कोप है, कितने यहाँ पर कॉलेजेस हैं। बात करें bsc nursing करने के क्या फ़ायदे हैं, क्या फ्यूचर में bsc nursing करने के फ़ायदे होंगे या नहीं होंगे। सबसे पहला जो मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ, जो कैंडिडेट्स नीट की प्रिपरेशन कर रहे होते हैं उनको एमबीबीएस में सिलेक्शन नहीं मिलता है, तो उनके लिए एक बेस्ट अल्टरनेटिव हो सकता है कि वो लोग bsc nursing में एडमिशन ले सकते हैं। bsc nursing में एडमिशन लेने के बाद अपनी स्टडीज़ को कंटिन्यू कर सकते हैं, अगर वो कंटिन्यू करना चाहते हैं तो। अगर वो इसमें स्कोप देखना चाहते हैं तो इसमें भी बहुत ज़्यादा स्कोप हमें देखने के लिए मिल जाता है। तो क्या फ्यूचर में स्कोप्स हैं, इंडिया में क्या स्कोप है, फॉरेन में क्या स्कोप है, हम लोग बात करेंगे। तो bsc nursing से रिलेटेड जो स्कोप है वो यहाँ पर लगातार बढ़ते ही चले जा रहे हैं, because it's demanding. आप लोगों को जैसे कि पता चला होगा कोविड में कितनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट रहती थी, तो अभी जैसे कि न्यू न्यू हॉस्पिटल्स स्टेबलाइज हो रहे हैं एंड उसके साथ साथ जो रहेगा बहुत ज़्यादा हमें कोविड में भी एंड कोविड से रिकवर होने के बाद भी हमें बहुत ही ज़्यादा स्टाफ की रिक्वायरमेंट जो है रहने वाली। तो अभी अगर आप लोग bsc nursing करने के बारे में सोच रहे हैं तो आप लोगों का फ्यूचर बिल्कुल ब्राइट होने वाला है। आप लोगों को ज़्यादा नहीं सोचना है, आप लोगों को तुरंत तैयारी में लग जाना है। तो ये मैंने आप लोगों को थोड़ा सा बताया कि अब bsc nursing एक हेल्पफुल कोर्स है या नहीं है, इसके बाद हमें अपॉर्चुनिटी मिलेगी या नहीं मिलेगी। आप लोग जिस तरीके से चाहे आप लोग उस तरीके से जो है लाइक अपनी डिग्री को यूटिलाइज़ कर सकते हैं। बट मैं आप लोगों को एक ट्रुथ बताऊंगी जो कि लाइक बहुत ज़्यादा आप लोगों को ध्यान देना चाहिए। अगर आप लोग सोच रहे हैं bsc nursing के बाद प्राइवेट सेक्टर में अपना फ्यूचर बनाने के बारे में, तो आप लोगों को bsc nursing में नहीं जाना चाहिए। गवर्नमेंट में अच्छा है एंड उसके साथ साथ अगर आप लोगों खुद कुछ यहाँ पर करना चाहते हैं, ठीक है, तो नर्सिंग होम वगैरह से रिलेटेड अगर आप लोग सोच रहे हैं तो यहाँ पर फ्यूचर काफ़ी अच्छा रहने वाला है। बट अगर आप लोग सोच रहे हैं कि bsc nursing करने के बाद हम लोग प्राइवेट में जॉब करेंगे तो उसमें फ्यूचर ज़्यादा अच्छा नहीं है। बाकी bsc nursing करने के बाद गवर्नमेंट जॉब मिल जाती है, थोड़े से एफर्ट्स लगाने पड़ते हैं बिकॉज हर दूसरे दिन वैकेंसीज यहाँ पर रिलीज़ होती हैं bsc nursing से रिलेटेड। आई थिंक इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को थोड़ा सा गाइड कर पाई होंगी।
अगर आप लोग ऐसी ही लगातार जानकारी चाहते हैं, bsc nursing एडमिशन 2022 से रिलेटेड वीडियोस चाहते हैं, तो आप लोगों को इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाना चाहिए। ये बिल्कुल फ्री है। उसके साथ साथ अगर आप लोगों को कोई भी डाउट रहता है एडमिशन से रिलेटेड तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आप लोगों को किस पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी से रिलेटेड वीडियो चाहिए वो भी आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। उसके साथ साथ इंस्टाग्राम का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इंस्टाग्राम पे भी आप लोग ये डाउट पूछ सकते हैं। बाकी अगर इस वीडियो में कुछ भी लेफ्ट हो गया हो, कुछ भी रह गया हो जो कि मैं गलती से भूल गई हूँ, वो भी आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मिलेंगे एक नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.